हेलो गाइस मैं वरू नवस्ति एक बार फिर से अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ गाइस मुझे बता है इस टाइम पर सबसे बड़ा एक कोशन जो आपके माइंड पर है वो क्या है कि SSC CGL और SSC CPO का एक्जाम कब होने वाना है देखे आज की डेट में सभी लोगों के पास यह सबसे बड़ा कुशन है इवन मैं आज आपको परसनल अपना experience शेयर कर रहा हूँ किसी से पूछ के नहीं आपको बता रहा हूँ इवन मैंने SSC में कॉल करके खुद पूछा है तो मैं आपको जो बता सक रहा हूँ अपनी तरफ से information दे देता हूँ है रहे SSC में कॉल किया आज then they said की अभी कोई भी information नहीं है after 10 days you have to call us मतलब की 10 दिन के बाद फिर सो उने call करो और बताओ ठीक है ना आपका ssc.nic.in पे तो मिली जाएगा वहाँ पे हर चीग है उन्होंने notified soon, notified soon करके लिख दिया है जितनी भी test अभी तक होने वाले थे इस year के ठीक है अब उस पे criteria क्या है क्या-क्या चीज़े expected है वो सारी चीज़े हम discuss कर लेते है SSC ने जो अपने notification में कुछ चीज़े mention करी हुई है वो चीज़े मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ SSC seizure tire for last year का जो exam है वो इस बार expected कब है November या December में जिससे आपको लेना देना नहीं है इस बार के जो experience से उन्हें कोई भी लेना देना नहीं है पुराने जो competitors है उन्हें इस से लेना देना है next देर बात करें तो CPO की CPO के exam में notified letter आ रहा है देखे रीजन कहा है सबसे बड़ा बहुत पूछ रहे है SSC ने अपना exam डिले क्यों कर दिया अभी तक क्या था SSC का exam जो भी company conduct कराती थी देखे एक चीद आप सबसे पहले आपने दिबाग से निकाल दीजे जो लोग SSC को abuse कर रहे है government को abuse कर रहे है इस सबसे कोई फायदा नहीं है You all are gentle personality आप competitor हो आप student हो आपका काम है पढ़ाई करना ठीक है ना आप इस चीज़ को positive में लेकर चलो कि आपको time मिल गया है तो reason क्या है guys vendors होता है SSC का काम है paper set करना SSC paper set करता है उसके बाद vendors का होता है vendors का काम यह होता है center set करना center allotment करना यह ऐसा vendors का काम होता है तो अभी तक जो भी SSC का exam था वो SIFI name की एक company यह सारा कुछ conduct करती थी अभी जैसा कि आप सभी ने देखा कि last year कई जगे से paper online paper leak हो गया कई जगे centers में problem आई मतलब की connectivity चली गई इन सारी चीजों की वज़े से इतने जादा wrong feedback पहुंचे इतने जादा negative feedback SSC के पास महुच गये कई लोगों ने तो even डेली में इतने दिन off रहा लोगों ने strike किया protest किया SSC के तो इतने सारा इतना सब कुछ हो गया पिछले 6-7-8 मेने में कि इस बार SSC ने decide कि वो अपना vendor change करेंगे और यही reason है कि 30 June 30 June 2018 में सिफी के साथ इनका contact खतम हो रहा था इनोंने सिफी के साथ contact अपना खतम कर दिया है and इस बार they are going to search a new vendor for them अब new vendor search करने में उन्हें task allot करने में उन्हें जितना time लगता है बस उतना ही time आपके exam में लग रहा है यही reason है कि इनोंने हर दोग आपने notification में नोटिपाइड सूल लिख रहा है अब कही लोगों का पूछना है यह भी पूछों के मुझसे किसार expected गव है तो मैं आपको बता दू expected है November-Disumber ठीक है और November-Disumber तक है expected है उसके बाद T-R तो एक चीज हां पहले बता देता हूं CPU पहले होगा और CPU के बाद आपका seizure होगा और जो भी exam होगा उसके बाद 62-90 days में उसके बाद टायर 2 होता है यह आप सभी को पता है एक चीज जो एराउंस्मेंट है सभी के लिए वो कहीं लोग ठाम लखें मुझे बता है कहीं सारे मेरे student है जिन्हों ने इस पार Constable GD का exam फिल किया हूआ है क्या आप लोगों की queries आती रहती है इसलिए मैं जानता हूँ तो मैं आपको यह बता दूँ Constable GD वादा भी जो नोटिफिकेशन लेट हो गया था डिले हो गया था लेकिन उसका notification आ चुका है 17 अगस्त से 17 सेटेंबर तर यह form आप एपलाई कर सकते हो ठीक है ना मतलब की दो दिन बाद से आज 14 तारिक है दो दिन बाद से यहाँ पर आप आप एपलाई कर लोगे तो SSC GD Constable के लिए आप एपलाई कर सकते हो इसको एपलाई करते है ना लेकिन exam में भी notified soon लिखा हुआ है तो obvious ही बात है इसका exam next year ही होने वाला है but application आगया है तो आप लोग बिल्कुल तयार हो जाओ तरीके से next अगर MTS की बात करें MTS में भी notified soon exam के लिए लिखा हुआ है लेकिन notification में इसका 3 November को आ जाएगा Tire 2 का notification अगले साल आ रहा है लेकिन जनवरी में ही आ रहा है यह सारी चीजे में आपको grief कर दे रहा हूँ क्योंकि आपके माइन में एक scenario बन जाए अब देखे एक सबसे बड़ी बात कई लोगों के माइन में एक सबसे बड़ा question यह है कि sir इस बार का SSC seizure जो delay हो रहा है क्या जो 2019 में CET होने वाला है ठीक है ना CET जो होने वाला है combined entrance test उसी में तो 2018 का SSC seizure नहीं conduct करा दिये जाएगा अगर आपके माइन में यह question चल रहा है तो आप बिल्कुल भी परेशान मन तो ऐसा नहीं होने वाला है क्योंकि SSC ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगा कोई भी government organization department ऐसा नहीं कर सकती एक बार इन्होंने circular निकाल दिया है that means 2019 से ही CET होगा 2018 का यह आखरी exam है SSC का जो कि अपना particular exam करा रहा है इसके बार जो भी exam होंगे वो CET लेगा ठीक है ना सुध्यान रखना है इस बार का थ्रौस्ता लेट हो रहा है बट होगा exam जुरूर एक चीज और आपको बता जिता हूँ आप ऐसे कई लोग abusive language यूज कर रहे हो, गौर्मेंट को abuse कर रहे हो, SSC को abuse कर रहे हो, phone करके, social media एक चीज आप लोग जार रखो आप लोग सिफ अपना time waste कर रहे हो और कुछ ने ठीक है पहली चीज तो जो लोग काफी time से preparation कर रहे थे वो लोग थोड़ा सा demotivate हो रहे है क्योंकि उन्होंने expect कर रखा था exam आने वाला है उनकी तयारी उन्हीं उसी तरीके से थी और अभी जब space मिल जाता है तो उन्हें उनकी continuity उन्होंने plan तो करी नहीं अभी उन्हें लगता है कि बीच में space का मैं करूं क्या कुछ नहीं करना है 10-15 days का आप आराम से break लो और फिर से steady को continue करो एक चीज और जिन लोगों के अभी तक steady नहीं हो पाई थी उनके लिए तो इससे एच्छी कोई बात ही नहीं है उनको और जादा time मिल चुका है वो लोग जम कर steady में लग जाए और जिन लोगों में पहले से तैयारी कर रखी थी उनके बराबर अपना level लेके आ जाए ठीक है ना? So guys बस यही ससी ते जो मेरी बात हुई है वो मैंने आपको शेयर करी है इस वीडियो में बाद 10 दिन के बाद मैं फिर से बाद करूंगा और फिर से आपको सामने आकर आपको information दे दूंगा जो भी official information होगी Thank you so much guys further if you have any question then you can mail me or comment over there comment box Thank you guys